अंतरिक्ष यात्री सुनीता विलियम्स और विलमोर अंतरिक्ष में फंसे हुए हैं। क्या आप जानते हैं कि उनके Spacecraft में कितने दिनों का फ्यूल बचा है? क्या वो सुरक्षित वापस आ पाएंगे? चलिए जानते हैं इस रोमांचक और रहस्यमय कहानी को विस्तार से। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Fun Trivia Hindi पर। जैसे कि आप सभी को पता है, भारतीय मूल की नासा की अंतरिक्ष यात्री सुनीता विलियम्स और उनके साथी विलमोर पिछले दो महीनों से अंतरिक्ष में फंसे हुए हैं। पाँच जून को नासा और बोइंग ने मिलकर Starliner एयरक्राफ्ट को लॉन्च किया था, जिसमें सुनीता और बैरी विल्मोर सवार थे और उन दोनों अंतरिक्ष यात्रियों को तेरह जून को धरती वापस लौटना था, लेकिन तकनीकी खराबी के कारण ये अभी तक वापस नहीं आ पाए हैं। अब सवाल यह उठता है कि उनके Spacecraft में कितने दिनों का फ्यूल बचा है और वो कब तक सुरक्षित धरती पर वापस लौट सकते हैं। तो दोस्तों, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक Spacecraft में बहुत दिनों के लिए फ्यूल नहीं बचा है और नासा को जल्द ही उन्हें वापस लाना होगा। नासा SpaceX के साथ मिलकर 18 अगस्त को अपने क्रू नाइन अंतरिक्ष मिशन को लॉन्च करने की योजना बना रहा है, जिसमें चार अंतरिक्ष यात्री ISS पर जाएंगे। लेकिन पहले Starliner को ISS से अनडॉक करके पृथ्वी पर वापस नहीं भेजा गया तो क्रू नाइन मिशन के लिए गए ड्रैगन कैप्सूल को ISS के साथ डॉक करना मुश्किल हो सकता है। नासा की योजना है कि सुनीता विलियम्स और विल्मोर को धरती पर वापस लाया जाए, लेकिन यह समय सीमा काफ़ी तनावपूर्ण है क्योंकि Spacecraft में फ्यूल और भोजन की मात्रा सीमित है। नासा और बोइंग की टीम दिन रात मेहनत कर रही है ताकि वे दोनों अंतरिक्ष यात्री सुरक्षित वापस लौट सके। दोस्तों, अंतरिक्ष हमेशा रहस्यों से भरी होती है और वैज्ञानिकों को हमेशा नई चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।